Hello friends, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे इस वीडियो में ADANI WILMAR के ऊपर। तो ADANI WILMAR में कंटिन्यूसली क्या हो रहा है कि एक लोअर सर्किट का दौर जो है वो चलता हुआ नजर आ रहा है। आज भी लोअर सर्किट लगा, करीबन पाँच परसेंट शेयर आज भी टूटता हुआ नजर आया। इन स्टॉक में आप साफ साफ देख ही सकते हैं कि शुरुआत में जो मूव स्टार्ट हुआ था उसके बाद से अब लगातार हम एक गिरावट ही देख रहे हैं स्टॉक के अंदर। कंटिन्यूसली स्टॉक में आप क्या देख रहे हैं कि लोअर सर्किट लग रहा है। ये जो देखिए छोटे-छोटे ब्लॉक्स देख रहे हैं ना, ये सारे लोअर सर्किट के स्टॉक के अंदर सब जगह लोअर सर्किट लग रहा है। स्टॉक में लगता है कि थोड़ी बहुत तेज़ी आएगी बट ऐसा हो नहीं पाता और स्टॉक जो है वो फिर से आपको गिरता हुआ नजर आ जाता है। एंड मार्केट में करंटली जो सिचुएशन क्रिएट हो चुकी है अडानी ग्रुप के स्टॉक्स को लेकर वो अनडाउटेडली काफ़ी ख़राब है ही है। बट मार्केट्स को अब डेफिनेटली यहाँ पर न्यूज़ के ऊपर ज़्यादा रिएक्शन आता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि ये बात आपको समझनी पड़ेगी ADANI WILMAR के जो अभी थर्ड क्वार्टर के नंबर्स निकल के आए थे वो काफ़ी बेहतर थे, मार्केट्स की एक्सपेक्टेशन से भी काफ़ी हाई थे, बट उसके बावजूद भी आपको देखने को मिलेगा जो स्टॉक है वो कुछ कर नहीं पा रहा है। स्टॉक के अंदर लगातार गिरावट ही हो रही है, राइट, लगातार आप गिरावट देख रहे हैं। तो स्टॉक का देखिए ये वन वीक का चार्ट है, राइट। एक बात आपको समझ में आनी चाहिए कि हुआ क्या, जब ये आया तब स्टॉक में आपने वन वे रैली देखी, फिर स्टॉक थोड़ा कंसोलिडेट किया, फिर अब लगातार गिरावट हो रही है। देखिए स्टॉक ने अनडाउटेडली पहले क्या करता था ना कि इन लेवल्स के आसपास सपोर्ट ले लेता था, इन लेवल्स के आसपास सपोर्ट ले लेता था, लेकिन इस बार क्या हुआ ना, वो सपोर्ट जो है वो दोस्तों टूट चुका है। बेसिकली जो अपने आप में एक स्ट्रॉन्ग लेवल था वो टूट चुका है, इसीलिए आप जो गिरावट देख रहे हैं ना वो काफ़ी बड़ी आ रही है। और ये बात ध्यान रखिएगा कि अगर यहाँ से स्टॉक गिरता जाता है ना तो फिर बहुत दिक्कतें आ सकती है। बट अगेन कंपनी के लिए कुछ ना कुछ पॉजिटिव हो सकता है अगर दोस्तों यहाँ पे कल एक इंपॉर्टेंट डे है अडानी ग्रुप के लिए, ये बात ध्यान रखिएगा। वो यही है कि देखिए सुप्रीम कोर्ट की भी सुनवाई है। दूसरी बात यही है अपने आप में सबसे इंपॉर्टेंट कि जो गवर्नमेंट है, बेसिकली आपको समझना पड़ेगा कि जो गवर्नमेंट है वो एग्री हो चुकी है सुप्रीम कोर्ट के प्रपोजल पे कि वो एक पैनल फॉर्म करेंगे फॉर रेगुलेटरी मैकेनिज्म। अब ये बात बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है दोस्तों कि अगर सरकार कहती है कि हाँ हम सुप्रीम कोर्ट के प्रपोजल के ऊपर एक्सेप्ट हमने कर लिया, बेसिकली उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, और उन्होंने कहा है कि हम पैनल, रेगुलेटरी पैनल जो है वो बनाएँगे ताकि जो भी दिक्कतें आई है, जो भी चीज़ें हुई है उसके ऊपर हम हमारा एक्सपर्ट पैनल बैठेंगे। अब ये एक्सपर्ट पैनल में एक बात जो सबसे इंपॉर्टेंट जो बताई गई है कि जो गवर्नमेंट है, जो एक्सपर्ट पैनल के अंदर लोग होने वाले हैं उनके नाम जाहिर नहीं करेगी आम पब्लिक में। अब इसके पीछे का देखिए जो रीज़न कंपनी ने बता, सॉरी जो सरकार ने बताया वो यही कहा है कि फॉरेन इन्वेस्टर्स के हित के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ज़्यादा हम नाम बाहर नहीं करेंगे, बट हमने ये ज़रूर उन्होंने कह दिया है सरकार ने कि हम इसके ऊपर जांच बिठाएँगे। अब देखना होगा कि जांच के अंदर कब तक बेसिकली फैसला निकल के आता है, क्योंकि एपेक्स कोर्ट जो चल रहा है, एपेक्स कोर्ट जिनको नहीं पता इसका मतलब एक फास्ट ट्रैक कोर्ट होता है जो ये सारी पीआईएल सुनता है। और इसलिए यहाँ पे अगर आप साफ बात समझेंगे तो सुप्रीम कोर्ट भी काफ़ी ज़्यादा आपको यहाँ पर इन्वेस्टर्स के हित की बात करता हुआ नजर आया था और वो भी सुप्रीम कोर्ट भी चाहता है कि डेफिनेटली इन्वेस्टर्स प्रोटेक्ट रहे, उसका पैसा प्रोटेक्ट रहे। जो सबसे इंपॉर्टेंट फिगर है ना वो है मनी, और वो है दोस्तों मनी जो डेफिनेटली अभी सारा फिजल आउट हो रहा है, सारा पैसा जो है वो इन्वेस्टर्स का जाता जा रहा है। ऑलमोस्ट अगर आप अडानी ग्रुप के स्टॉक्स में क्या देख रहे हैं कि वो सारे लोअर सर्किट पे ट्रेड कर रहे हैं। एंड जब भी दोस्तों लोअर सर्किट पे ट्रेड करेंगे तो पैसा कहाँ बन रहा है? पैसा बनना तो चलिए बहुत दूर की बात है, इंपॉर्टेंट क्या है कि इन्वेस्टर जो निकलना चाहता भी है ना वो नहीं निकल पा रहा है, क्योंकि लोअर सर्किट पे कोई बायर ही नहीं है मेरे सामने, किसको शेयर बेचने जाए? अगर कोई बायर ही नहीं रहेगा आपके सामने तो आप बेचोगे किसको? तो ये सबसे बड़ी दिक्कत है। आज की वॉल्यूम्स, आज की जो वॉल्यूम आपने ADANI WILMAR के अंदर देखी वो करीबन 28 लाख शेयर्स की थी, 28 लाख शेयर्स आपको देखने को मिले आज एक दिन में ट्रेड हुए, बट बेसिकली वो सारे वही थे जो पहले के ऑर्डर्स थे जो सारे निकल गए। 393.40 पे आपको देखने को मिलेगा करीबन 76,929 ऑर्डर्स स्टिल पेंडिंग है। डिलीवरी वाइज तो क्या ही देखे because 100% delivery आपको देखने को आ, मिलनी चाहिए, लेकिन करीबन यहाँ पे 45.82% की आई है। बट इंपॉर्टेंट क्या है कि यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज क्या हुआ था शुरुआत में थोड़ा बहुत मूव आ गया, राइट, चार सौ एक रुपये पचास पैसे पे गया, चार सौ एक रुपये पचास पैसे पे गया, उस, उस, उस समय के अंदर ही जो बेसिकली जिन लोगों को बेचना था वो बेच के निकल गए और फिर लोअर सर्किट लग गया। एक बात क्या थी कि आज अडानी इंटरप्राइजेस के नंबर्स निकल के आए, अडानी इंटरप्राइजेस के जो नंबर्स निकल के आए वो डेफिनेटली थोड़े से बढ़िया निकल के आ गए। उसके बाद थोड़ा सा ग्रुप चला, बट ग्रुप के बाकी जो स्टॉक्स थे ऑलमोस्ट सिर्फ कौन कौन से चले, अडानी इंटरप्राइजेस एक थोड़ा चला और अडानी पोर्ट एक चला, बाकी एसीसी चलता हुआ जो नजर आ रहा है वो अलग है। लेकिन जो बाकी की कंपनी है ADANI WILMAR, वो चल ही नहीं पा रही है। मतलब इन्वेस्टर्स लगातार एक ही जगह पे फंस चुके हैं और ये अपने आप में एक क्वेश्चन वाली बात है कि अच्छे नंबर्स आने के बावजूद भी स्टॉक के अंदर इस प्रकार की गिरावट हमको देखने को मिल रही है। वैल्यूएशन का खेल अपना अपना एक अलग बात होती है, बट जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इन्वेस्टर्स के प्रोटेक्शन का राइट किस प्रकार से हो, because अगर आप अडानी ग्रुप के ऊपर भी हम भरोसा नहीं कर पाए तो किस कौन से ग्रुप के ऊपर करें, ये अपना आप में एक क्वेश्चन है, राइट। तो मुझे लगता है कि डेफिनेटली जो यहाँ पे गवर, जो सुप्रीम कोर्ट सुनवाई कर रहा है इस मामले की, इसके अंदर जो भी फैसला निकल के आएगा वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्योंकि दोस्तों जो आने वाले फ्राइडे को सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग होगी, because ये बात ध्यान रखिएगा जो नेक्स्ट हियरिंग है वो फ्राइडे को होने वाली है, राइट। दूसरी बात क्या है कि जो प्रपोज टर्म्स पे सरकार है, जो Supreme Court asked the centre to submit a note on the propose terms of reference by Wednesday, यानी कल। कल दोस्तों सरकार जो है वो बेसिकली जो भी प्रपोज टर्म्स है, जो भी देखें यहाँ पर कमेटी है, उसके बारे में सरकार को, सरकार को बताना होगा सुप्रीम कोर्ट को। और सेंटर ने एग्रीड भी किया था मंडे को कि वो हिंडनबर्ग के ऊपर definitely it however added that remit of the panel has to be very specific so that it does not affect the flow of money and investment. ये सरकार ने बेसिकली कहा था जब उनसे पूछा गया था कि आप क्या करने वाले, तो वो यही था कि हाँ हम बिठाएंगे, बट अगेन वो नाम जाहिर नहीं करेंगे। तो I think कल देखना होगा कि क्या होता है जब सुप्रीम कोर्ट में वो बात निकल के आएगी। बट दूसरी बात क्या होने वाली है जो सबसे इंपॉर्टेंट आज अडानी ग्रुप की तरफ से कही गई है, वो है इंटरनल ऑडिट को लेकर। तो बेसिकली देखिए अडानी ग्रुप ने क्या किया है, अडानी ग्रुप ने अकाउंटेंसी फर्म ग्रांट थॉर्नटन को इंडिपेंडेंट ऑडिट्स के लिए बेसिकली चुन लिया है और उन्होंने यही कहा है कि ये बेसिकली हमारी कंपनीज की ऑडिटिंग करेंगे ताकि कोई भी ऐसा हमारे ऊपर जो भी ब्लेम लगाए गए हैं, जो भी यहाँ पर शॉर्ट सेलर हिंडनबर्ग ने हमारे ऊपर आरोप लगाए हैं, उसका पर्दाफाश हो सके। तो I think Adani group ने भी जो कहा है, because देखिए ग्रांट हैंटन, ये जो ग्रांट थॉर्नटन माफ़ करेगा, जो ग्रुप है वो definitely one of the best groups माना जाता है, राइट। तो इसके अंदर अब कंपनी जो है वो इंडिपेंडेंट ऑडिट्स करवाने वाली है आफ्टर हिंडनबर्ग फॉल आउट। तो देखना होगा कि यहाँ पर क्या होता है, because जो भी ऑडिटिंग का I think result निकल के आएगा वो मार्केट्स के लिए बहुत ज़्यादा डिसाइसिव रहेगा। मार्केट्स मान के चलिए उस, उस डिसीजन को पूरा फाइनल मान के चलेंगे, because I think ये सबसे इंपॉर्टेंट है। बट दूसरी बात क्या है कि हाँ, क्योंकि एक तो ये फैसला आएगा इनके रिजल्ट ऑडिटिंग का, दूसरी बात क्या है कि सरकार जो भी पैनल बिठा रही है, अब वो पैनल देखिए जिस तरह से जांच करता है उसका जो फैसला निकल के आएगा वो भी मार्केट मानेगा। तो ये दो इंपॉर्टेंट दोस्तों फैसले जो है वो निकल के आने वाले हैं। अभी डेफिनेटली कल पैनल बैठ जाएगा ऑलमोस्ट, और फिर यहाँ पे रिजल्ट जो है वो ऑडिटिंग का मान सकते हैं कि थोड़ा बहुत टाइम लग सकता है, बट निकल के आ जाना चाहिए। In terms of fundamentally definitely कुछ कंपनीज के इस बार जो नतीजे निकल के आए वो बहुत अच्छे निकल के आए, कुछ के बहुत ख़राब निकल के आए, बट ADANI WILMAR के स्पेसिफिकली काफ़ी अच्छे निकल के आए। तो ADANI WILMAR के अंदर स्पेसिफिकली मुझे लगता है कि देखिए जो अभी वैल्यूएशंस पे स्टॉक ट्रेड भी कर रहा है ना करीबन सत्तर के आसपास की, सबसे बड़ी बात तो ये है कि इक्यावन हज़ार करोड़ की मार्केट कैप रह गई है, ऑलमोस्ट एक समय में एक लाख करोड़ के ऊपर पहुंच गई थी, आज उसकी आधी मार्केट कैप हो गई है। मतलब स्टॉक जो है वो फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट से तो ज़्यादा गिर ही चुका है, राइट। और इतनी बड़ी गिरावट हमने जो देख ली है, I think witness कर ली है, तो वैल्यूएशन भी थोड़ी बहुत ईज आउट होना चालू हो गई है। अभी भी ठीक है, लोग कह सकते हैं कि सिक्स सेवेंटी की वैल्यूएशंस कोई भी ज़्यादा मायने नहीं रखती है, सत्तर की वैल्यूएशंस अभी भी एक्सपेंसिव दिख सकता है बहुत लोगों को काउंटर, तो इसमें कोई डाउट नहीं है। बट ये है कि अगर आपका विजन क्या है वो सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है। बट अगेन चीज़ें तब भी सुधरेगी जब डेफिनेटली दोस्तों इनके ऊपर फाइनल डिसीजन निकल के आएगा, तब जाके जो चीज़ें है वो आपको बदलती हुई नजर आएगी, तभी स्टॉक के अंदर स्पेसिफिकली जो मूव है चालू होगा। और उससे पहले तो मुझे लगता है कि अब जिनके पास भी है I think hold करने के अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो डेफिनेटली होल्ड भी करिए ना। वो अगर आपने विश्वास जताया है कंपनी के ऊपर तो विश्वास जताइए, जिन लोगों ने नहीं लिया वो डेफिनेटली अभी वेट कर सकते हैं, इसके अंदर हाथ डालने की कोई ज़रूरत है भी नहीं। तो इस वीडियो में तो इतना ही था। Thank you friends watching this video. Channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।